अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. आज मैं आपको मज़ेदार चकन बन बनाना सिखाऊंगी।
उसके लिए सबसे पहले दो कप मैदा लें, फिर इसमें नमक, काली मिर्च, पिसी हुई चीनी और एक चम्मच ऑयल ऐड करें।
इसको अच्छे से मिक्स कर लें। फिर इसमें एक अंडा शामिल करें और एक कप दूध। दूध जो है वो नीम गर्म होना चाहिए। फिर इसको आटे की तरह आपने अच्छे से जो है वो गूंद लेना है। यहाँ पर मैं एक चीज़ मेंशन करना भूल गई थी, जब मैंने काली मिर्च, नमक और चीनी ऐड की थी, इसके साथ मैंने यीस्ट भी ऐड की थी। यीस्ट यानी खमीर, वो आपको किसी भी बेकरी से मिल जाएगी। दो चम्मच आपने ऐड करनी है। इस डो को तैयार करने के लिए आप हस्ब ज़रूरत पानी का इस्तेमाल करें। फिर इसमें एक चम्मच ऑयल ऐड करने के बाद इसको अच्छे से आपने गूंद लेना है। गूंदने के बाद आपने इसको प्लास्टिक से कवर करके दो घंटे के लिए आपने इसको रख देना है। अब हम चकन बन की फिलिंग तैयार कर लेते हैं। उसके लिए सबसे पहले आपने फ्राई पैन में दो टेबलस्पून ऑयल ऐड करना है।
अब हम इसमें वन टीस्पून ज़ीरा, बारीक कटी हुई लहसुन और एक छोटे साइज़ की प्याज ऐड कर कर दो मिनट तक फ्राई करेंगे। फिर इसमें आपने one cup boneless chicken add करके इसको तब तक फ्राई करना है जब तक इसका कलर वाइट ना हो जाए। फिर इसको कवर करके पाँच मिनट तक हल्की आंच पर पका लें।
हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले हम इसमें टू टेबलस्पून मैदा, one cup milk, one and half teaspoon नमक, काली मिर्च, गरम मसाला, कुटी हुई लाल मिर्च डालकर इसको अच्छे से आपने जो है मिक्स कर लेना है
जब तक ये गाढ़ा ना हो जाए। अब आप देख सकते हैं ये गाढ़ा हो चुका है।
अब आप इसमें one teaspoon vinegar,
one tablespoon soya sauce, one tablespoon chilli sauce add करके आपने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है।
इसके बाद आपने फ्लेम जो है वो बंद कर देना है और इसमें हस्ब ज़रूरत अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग केचप या हॉट चिली सॉस आपने ऐड करना है और उसको अच्छे से आपने मिक्स कर लेना है। हमारे चकन बन की मज़ेदार फिलिंग तैयार हो चुकी है। अब जो डो हमने तैयार कर ली थी, दो घंटे हो चुके हैं। हम इसको दोबारा गूंद के इसके पेड़े बना लेंगे। जिस तरह रोटी बनाने के लिए हम पेड़ा बनाते हैं, बिल्कुल उसी तरह हम इस डो का पेड़ा बनाएंगे। इसके बाद आपने इसको रोटी की तरह बेल लेना है, लेकिन आपने इस बात का ध्यान रखना है कि इसका साइज़ बड़ा ना हो, इसका साइज़ आपने मीडियम ही रखना है। इसके बाद हमने चकन बन के लिए जो फिलिंग रेडी की थी वो हमने इसमें ऐड कर देनी है और इसको पेड़े की तरह हमने इसको बंद कर देना है।
इसके बाद आपने एक पैन लेना है और उसे ऑयल से ग्रीस कर लेना है आपने।
इसके बाद आपने इसमें चिकन बन रखने हैं। इसके बाद आपने इसमें अंडे की जर्दी को फेंट के आपने इस पर अप्लाई करना है। जर्दी को अप्लाई करना है, सफ़ेदी अप्लाई नहीं करनी।
इसके बाद आपने पतीले को पाँच मिनट के लिए प्री हीट कर लेना है और 20 से 25 मिनट बेकिंग का टाइम है। 25 मिनट के बाद हमारे मज़ेदार चिकन बन तैयार हो चुके हैं। आप देख सकते हैं कितने मज़ेदार हैं, कितने सॉफ्ट हैं, बिल्कुल बेकरी वाले चिकन बन। अगर मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक करें और कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी है और मज़ीद अच्छी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।